राजधानी दिल्ली में एक बार फिर से रेप, बलात्कार जैसी घटनाएं बढ़ने लगी हैं और इसको लेकर सवाल एक बार फिर खड़ा हो गया है महिलाओं की सुरक्षा को लेकर। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त हैं गुंजन फाउंडेशन की संस्थापक सुषमा सिंघवी। उनसे बात करेंगे जो कि बच्चों की एजुकेशन को लेकर काम करती हैं, इसके साथ ही महिलाओं के कई मुद्दों पर भी अपनी आवाज़ बुलंद करती हैं। मैम, इसको लेकर क्या कहेंगी जो बलात्कार जैसी घटनाएं बढ़ रही हैं?
पहली बात तो ये कि बलात्कार की घटनाएं जो बढ़ रही हैं वो बहुत ही दुखद और शर्मनाक हैं। अब प्रश्न उठता है कि हम इसको रोकें कैसे? मैं ये मानती हूँ कि एक तो जो इनके जजमेंट्स होते हैं कोर्ट के, वो जल्द से जल्द आने चाहिए। सालों वर्षों लग जाते हैं, उसके बाद भी क्या होता है कि हम कई बार कह देते हैं कि जुवेनाइल है, कई बार हम कह देते हैं जुवेनाइल कैसे हो सकते हैं कोई, जब वो इतना हीनियस क्राइम कर रही हैं, कर रहे हैं सॉरी, कि रेप करने की उनमें अक्ल है और वैसे वो जुवेनाइल है। तो अब उसको रोकने के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि हम सबको, सिर्फ पेरेंट्स को नहीं या बच्चों की, जिन लड़कियों के पेरेंट्स को नहीं, सबको हमको मिलके जागरूक होके एक आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी कि इसको हम कैसे रोकें, इसका समाधान ढूंढें और सरकार को एक हम लिखित में दें कि हम, हमें क्या-क्या करना चाहिए। क्योंकि आज तक ये बात उठती है कि रेप हो रहे हैं, हीनियस क्राइम है, निर्भया का हुआ उसके बाद हम सोचने लगे कि शायद अब नहीं होगा, पर वो तो दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं, चाहे आप यहाँ देखो चाहे कहीं और देखो, पूरे भारतवर्ष में ये तो बढ़ता जा रहा है बलात्कार, कोई इसका अंत ही नहीं है।
जी मैम, बलात्कार जैसी जो अपराध है वो काफ़ी बड़ा और जघन्य अपराध है जिससे कि बड़े ही नहीं उभर पाते हैं, लेकिन अब ये अपराध जो हम सुन रहे हैं लगातार जो सामने आ, बच्चों के साथ भी हो रहे हैं, इसको क्या कहेंगे?
मैं कई बार सोचती हूँ कि आ, कई लोग कहते हैं कि आ, ये नहीं पहनना चाहिए या वो सेवन करने से होता है, पर ये, ये बच्चे कौन सा क्या ड्रेस पहनते हैं? ये तो कुछ भी नहीं पोशाक पहनते हैं, ये तो सिंपल सी पोशाक फ्रॉक पहन के वो कल गई थी, या दूसरे कोई ऐसे कपड़े पहनते हैं ना, ऑफसीन कपड़े पहनते हैं, तो ये कहाँ तक जिम्मेदार हो सकते हैं? ये तो एक फेमिनिज्म की आवाज़ अगर आप उठाओ तो उठा सकते हो, पर मैं बेसिक ये मानती हूँ कि हमें जो करना चाहिए वो उसके जड़ तक पहुँच के उसको ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए, और वो तभी होगा जब हम एक तो केसेस को जल्दी निपटाएं और हम जो सज़ा होती है उनकी सिर्फ चौदह साल या दस साल या सात साल, उससे तो कुछ नहीं होता, उनके हौसले बढ़ते रहते हैं, हम क्या करेंगे। जिनकी अपराध बोध की भावना होती है वो तो करते जाएंगे कि दस साल बाद हम फिर छूट के आएंगे, हम कर लेंगे।
जी, वहीं इसके साथ ही मैम, जिस तरीके से अभी ये घटना हुई और अभी लगातार सरकार की तरफ से मुआवजे की भी बात की गई है और जो अलग-अलग पार्टियों के नेता हैं, पीड़ित परिवार से मुलाकात कर रहे हैं, इसको किस तरीके से देखते हैं आप?
मैं अगर बहुत स्पष्ट रूप से कहूँ तो हमारे समस्या कुछ ये भी है कि हम हर चीज़ को राजनीति में ले आते हैं। अगर हम राजनीति को परे रख के इन समस्याओं का समाधान ढूंढें तो निश्चय ही समस्याओं का समाधान होगा। पर प्रॉब्लम या मुश्किल वहाँ आती है, प्रश्न वहाँ उठते हैं कि एक राजनीति पक्ष दूसरे पक्ष को आरोप कर देता है और एक पक्ष दूसरे पक्ष को आरोप कर देता है। ये आरोप जो प्रत्यारोपण जो होता है वो ख़त्म होके अगर हम सब मिल के इस समस्या को बहुत स्ट्रांगली अगर हम इसको सॉल्व करें तो शायद हमारे ख्याल से, क्योंकि नहीं तो कहीं ना कहीं सबको ये ध्यान है कि या ये ख्याल रहता है कहीं ना कहीं, मैं ये मानती हूँ, मे बी मैं गलत हो सकती हूँ, कि जो पीड़ित परिवार होता है वो एक बार रेप हो जाता है, उसके बाद वो सोचते हैं मुआवजा मिल जाएगा, उस राजनीति को, राजनीतिज्ञ को भी अप्रोच करते हैं, दूसरे को भी करते हैं। तो ये समस्या का समाधान हम नहीं ढूंढ रहे हैं। हम समस्या का समाधान तभी ढूंढ सकते हैं जब हम सब मिलके एक स्वर में इसको कोशिश करें।
मैम, इसके साथ ही जो कहा जा रहा है इस मामले में, जो 9 साल की बच्ची के साथ मामला हुआ कि जो पीड़ित परिवार है काफ़ी गरीब था, बच्ची को स्कूल भेजने तक के पैसे नहीं थे, जो पिता है वो कूड़ा बीन कर गुजारा करते थे। तो इस तरीके के बच्चे और इस तरीके के लोग तो हम रोज़ाना अपने आसपास देखते हैं, लेकिन हम तभी क्यों उठते हैं जब इस तरीके के अपराध हो जाते हैं?
बिल्कुल। हाँ, सबसे बड़े बहुत अच्छा प्रश्न किया है। हमारे साथ मुश्किल ये कि हम ड्राइंग रूम कन्वर्सेशन तो बहुत कर लेते हैं, आपस में बैठ के ये बहुत ख़राब हुआ, अरे वो रेप हो रहा है, अरे इसकी हालत ये बहुत ख़राब हो गई, पर जैसे ही वो बात ख़त्म होती है, सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, वो आदमी, वो एक हिंदी में कहावत है, मसानिया वैराग उठना, कि जब किसी की मृत्यु होती है तब एकदम से वैराग उठता है कि आ, क्या रखा है ज़िंदगी में। ठीक ये रेप का भी हम देख रहे हैं ऐसे ही हो रहा है कि एक बार तो बहुत ज्वलंत होके सब आवाज़ें उठाते हैं, पर फिर दब जाती है, उसका समाधान कहाँ हो पाता है? सिर्फ ये कि केस पे केस, केस पे केस, डेट पे डेट, और वो चीज़ लग दो साल चार साल ऐसे ही घूमते रहते हैं सब।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थी सुषमा सिंघवी जिन्होंने बताया कि इस तरीके के अपराधों पर जल्द से जल्द जो लगाम लगाए जाने की आवश्यकता है, सरकार को जल्द ही ऐसे मामलों को निपटाने की ज़रूरत है, क्योंकि लगातार ऐसे मामले बढ़ रहे हैं और अब नाबालिग बच्चियों को भी नहीं बख्शा जा रहा है। पूनम पनौरिया, ETV Bharat, Delhi.